चलिए वेरी गुड, सबको क्लियर होना चाहिए। सेशन को सभी लोग शेयर करते रहिए, सभी लोग सेशन को शेयर करते रहिए, ठीक है, सभी लोग सेशन को शेयर करते रहिए आप लोग। अब आगे देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग फोर्थ इनपुट एज, आपके चॉपर में भी इनपुट की तरह हम लोग देते हैं, input for chopper and inverter, ठीक है, चॉपर एंड इन्वर्टर क्या है, input for chopper and inverter. अगर, अगर आपको चॉपर, चॉपर क्या होता है, बोले आपको फिक्स डी, फिक्स डीसी को वेरिएबल डीसी में कन्वर्ट करता है। क्या करता है चॉपर, फिक्स डीसी को वेरिएबल डीसी, मतलब इनपुट क्या देना पड़ेगा हमको, इनपुट क्या देना पड़ेगा, इनपुट देना पड़ेगा हमको, डीसी देना पड़ेगा। और डीसी चाहिए तो क्या करना होगा, सपोज देखिए ये rectifier है, क्या किया हम लोग rectifier, ध्यान सुनेगा, और यहां पे आपका चॉपर है, ठीक है, ये आपका चॉपर है, और चॉपर को हमको इनपुट देना है, क्या बोले हम इनपुट। तो यहां पे देखिए अगर आपको यहाँ पे आपका आपके पास एसी सोर्स है, क्या बोले हम यहाँ पे एसी सोर्स है, ये आपका एसी सोर्स है, तो क्या करेंगे अब ये एसी सोर्स डायरेक्ट हम लोग चॉपर को दे, दे नहीं सकते डायरेक्ट, अगर ये एसी सोर्स तो डायरेक्ट चॉपर को दे, दे नहीं सकते, जस्ट because चॉपर क्या चाहिए, चॉपर को चाहिए आपका डीसी सप्लाई। तो यहाँ पे उससे पहले हम लोग क्या करेंगे, rectifier कनेक्ट कर देंगे, और ये rectifier क्या करेगा, इसको कन्वर्ट कर देगा डीसी में, और उसके चॉपर को मिल जाएगा, चॉपर हमको आउटपुट दे देगा, ठीक है। तो हम डायरेक्टली यहाँ पे इसको डायरेक्टली यहाँ पे ट्रांसफार्मर को चॉपर से कनेक्ट नहीं कर सकते, जस्ट because क्योंकि चॉपर को ओनली डीसी चाहिए, इसका मैकेनिज्म क्या है, ओनली फॉर डीसी, ठीक है। तो यहाँ पे ना कनेक्ट करके इसलिए यहाँ पे लिखे हैं क्या, input for chopper and inverter, तो लिख लीजिए इसको, इसलिए हम लोग rectifier को यूज करते हैं फॉर द इनपुट, ठीक है, लिख लीजिए यहाँ पे। समझ पा रहे हैं कि नहीं आप लोग, समझ पा रहे हैं कि नहीं चीजों को? तो ये हमारा एक एप्लीकेशन है इनपुट फॉर आपका चॉपर एंड इन्वर्टर, ठीक है। तो ये सब एप्लीकेशन कुछ आप लोग नोट डाउन कर लीजिए। एक और ट्रैक्शन, ट्रैक्शन भी लिख लीजिए आप लोग, ट्रैक्शन इसमें आपको हेल्प होता है, जैसे आपके बड़े बड़े आप ट्रैक्शन मतलब यहाँ पे जैसे कि आ, हेवी भी वजन उठाना पड़ता है, जैसे कि ट्रेन व्रेन, जैसे ट्रेन वरेन में जाते होंगे, ट्रेन वगैरह रहती है आप लोग देखे होंगे, वो लोग का मतलब वो लोग का क्या टॉर्क बहुत हाई चाहिए, ठीक है, मतलब उसका वहां पे आपको चॉपर ऊपर का बहुत यूज होता है, ठीक है। ट्रैक्शन जैसे कि आपका आ, जितने भी आपका ट्राम व्राम होते चलते हैं ना कोलकाता में, ट्राम्स, फिर आपका मेट्रो, मेट्रो ट्रेन सब जो होते हैं सारे में आपको जो है ना डीसी आपको जो वहाँ लग चॉपर्स का बहुत यूजफुल है। तो चॉपर अगर जहाँ लगा, लग रहा है तो वहाँ पे रेक्टिफायर्स का भी यूज होता है, इसलिए ट्रैक्शंस वगैरह भी, ट्रैक्शंस, ट्रैक्शन में भी आपका जैसे, आ, लिफ्ट करना कोई चीज़ को, लिफ्ट बहुत हैवी अमाउंट को, हैवी लोड को लिफ्ट करने में भी हेल्प होता है, तो वहाँ भी आपका रेक्टिफायर्स इंटरनली यूज होता है। तो जो इंडस्ट्रीज अगर power electronics में थ्रू अगर आप इंडस्ट्रीज में जाते हैं ना तो बहुत चीज़ आपको सीखने को मिलेगा, इसलिए आपको बहुत चीज़ देखने को मिलेगा अच्छे से। तो इसलिए आप अगर आप फर्दर एमटेक उमटेक भी करते हैं इसमें power electronics में, तो आपको जो भी मतलब अगर आप गेट वाले हैं, आप अगर आप बीटेक वेटेक वाले हैं तो अगर आप एमटेक उमटेक करेंगे डेफिनेटली बहुत आपको मजा आएगा, मतलब चीजें आपको देखने को मिलेगी, अच्छी अच्छी चीजें, ठीक है। पीएचडी वगैरह जो अगर, अगर आगे पढ़ने का सोचे हैं तो ठीक है। चलिए, तो ये सब आपके कुछ एप्लीकेशन मैं आपको डिस्कस कर दिया रिगार्डिंग किसका, रिगार्डिंग आपको rectifiers का, तो लिख लीजिए सब एप्लीकेशन। फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं, नेक्स्ट हम लोग स्टार्ट करते हैं। सेशन को सब लोग शेयर करते रहिए, सभी लोग से रिक्वेस्ट है सेशन को शेयर करते रहिए, ठीक है। अब हम लोग स्टार्ट करते हैं क्लासिफिकेशन। अब rectifier का क्लासिफिकेशन देखते हैं हम लोग। I hope कि समझ में आएगा यहाँ तक, किसी को कोई डाउट, हम लोग किसी को कोई डाउट तो पूछ लीजिए आप लोग। I hope कि आपको प्रॉपर समझ में आएगा आप लोग को, ठीक है। किसी को डाउट तो पूछ लीजिए आप लोग, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं हम लोग, यहाँ पे देखते हैं हम नेक्स्ट क्लासिफिकेशन ऑफ rectifier. क्या बोले हम, क्लासिफिकेशन, क्लासिफिकेशन ऑफ rectifier, ठीक है। rectifier, इस पे क्वेश्चन आ जाते हैं, क्लासिफिकेशन सिंगल फेज आपका। तो यहाँ पे पहला बेस्ट, पहला ए ऑप्शन, एक नंबर लिखिएगा, based on the, based on the, based on the number of, number of output pulses. क्या बोले, based on the number of output pulses, कितना पल्सेस बन रहा है आउटपुट पल्स, ठीक है, आउटपुट पे समझ में आएगा, सब, सब, सब समझ में आएगा, बस पेशेंस से सुनिए सभी लोग, ठीक है, सभी लोग पेशेंस से सुनिए, अभी सबको समझ में आएगा। क्या बोले हम, based on the number of output pulses, ठीक है, इसके बेसिस पे, ठीक है। मतलब यहां पे नंबर ऑफ आउटपुट पल्सेस क्या होता है न, देखिए सब समझ में आएगा। पहले देखिए, पहला है कि single pulse, single pulse converter या सिंगल पल्स rectifier बोल सकते हैं, सिंगल पल्स rectifier या कन्वर्टर rectifier, ठीक है। सिंगल पल्स का मतलब क्या हुआ अभी समझाते हैं, सबको समझ में आएगा। सिंगल पल्स पहला है सिंगल पल्स कन्वर्टर। इसमें क्या होगा, जैसे कि एक rectifier है, ये क्या है आपका एक rectifier, ये क्या है आपका rectifier, समझ में आ रहा है कि नहीं, rectifier है। अब इसमें क्या किया हम लोग, एक इनपुट दिए, ध्यान सुनिएगा, इनपुट दिए, एसी इनपुट जो भी दिया इनपुट, ठीक है। ये, ये अगर इनपुट क्या दिया हम लोग, suppose V I, V I equal to लिख लीजिए यहाँ पे, वी आई इक्वल टू क्या लिखिए, V M sine omega T. By default यही सब लेते हैं हम लोग, V M sine omega T पूरे जगह यही पे लेंगे, इसको ध्यान में रख लीजिए आप लोग, यही हम लोग लेंगे इनपुट मैक्सिमम सारे जगह पे by default V M sine omega T ही लेने वाले हैं, तो आप लोग इसको ध्यान में रखिए, हर जगह यूज करेंगे by default V M sine omega T, ठीक है। तो इनपुट क्या है आपका, V I equal to V M sine omega T, आधा डाल लीजिए इसका, और इसका टाइम पीरियड बता दीजिए क्या होता है, इसका टाइम पीरियड बताइए, तो इसका इनपुट का टाइम पीरियड क्या होता है, कमेंट कीजिए सभी लोग एक बार, सब लोग ऐसे बैठे हुए हैं, कमेंट कीजिए इसका टाइम पीरियड क्या होता है इनपुट का, इसका बताइए एवरीवन, मुझे सबका कमेंट चाहिए यहाँ पे, सबका ईच एंड एवरी पर्सन का हमको यहाँ पे हमको कमेंट चाहिए, each one each and every one, ठीक है। बताइए इसका, इसका क्या होता है, बताइए, कमेंट कीजिए आप लोग सभी लोग से, इसका बताइए इसका टाइम पीरियड क्या होता है, कमेंट कीजिए एवरीवन। सिग्नल पढ़े कि नहीं बताइए आप लोग। Sumit Kumawat, okay, 2 pi, very good Sumit, very good.
बाकी लोग नहीं आ रहा है, टू, टू मिली सेकेंड, ओके। तो टू पाई, जीरो से टू पाई, यहाँ पे जो भी होगा देखिए ये क्या है V M sine omega T, यहाँ पे क्या है V M sine omega T. Sine omega T का ग्राफ कैसे बनता है, अगर वेव फॉर्म देखिए तो ऐसे बनता है, साइन का बनता है कि नहीं, साइन का। तो इसी तरह यहाँ पे इसका भी बनेगा। इसका पीक वैल्यू क्या है, वी एम, वी एम है, और ये zero two pi, two pi होता है बेटा, टू पाई टाइम पीरियड क्या है आपका, टू पाई टाइम पीरियड क्या है इसका, टू पाई, ठीक है। और ये टू पाई के बाद इसलिए time period two pi just because देखिए इसका फिर से रिपीट करेगा यहाँ पे, ये आपका फिर से ये रिपीट करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे जहां से वेवफॉर्म जो है अपने आप को रिपीट करता है वही उसका टाइम पीरियड हो गया। तो यहाँ देखिए जीरो से लेकर टू पाई तक की बात करें, टू पाई के बाद देखिए फिर से रिपीट कर रहा है अपने आप को, वेवफॉर्म क्या कर रहा है, रिपीट कर रहा है, इसलिए टाइम पीरियड क्या हो गया इसका, टाइम पीरियड क्या हो गया, टू पाई। तो यहाँ पे नोट डाउन कर लीजिए सभी लोग, टू पाई से टाइम पीरियड हो गया, टू पाई टाइम पीरियड, ठीक है। यहाँ पे देखिए, तो यहाँ पे ध्यान सुनेगा, इसके आउटपुट यहाँ पे ये आपका क्या है, आउटपुट है, इसका आउटपुट है आपका ये आउटपुट क्या है, डीसी, ठीक है। अब यहाँ पे इसका टाइम पीरियड क्या है, input time period, T I लिख रहे हैं इनपुट, इनपुट टाइम पीरियड क्या है, टू पाई, इनपुट टाइम पीरियड क्या है, टू पाई, और फ्रीक्वेंसी लिख रहे हैं हम एफ आई, ठीक है। यहाँ पे इनपुट फ्रीक्वेंसी। अब जो आउटपुट आएगा, आउटपुट यहाँ पे अगर आउटपुट की बात करें तो अगर हम लिखें क्या है, सिंगल पल्स, क्या बोले हम, सिंगल पल्स, मतलब आउटपुट पे इसका एक ही पल्स बनेगा। तो यहाँ पे मतलब जीरो से लेकर के पाई तक, पाई तक बाद जीरो, ये टू पाई, ये आपका जीरो फिर से ऐसे रिपीट करेगा ऐसे। इसका मतलब ये हुआ बेटा, इसका मतलब ये हुआ कि आपका इनपुट के एक टाइम पीरियड पे, यहां पर बता रहे हैं, इसका डेफिनेशन बता रहे हैं, number, number of output, output pulse का मतलब क्या है, यहाँ पे नंबर ऑफ आउटपुट पल्स का मतलब क्या है कि अगर इनपुट के एक टाइम पीरियड को देखेंगे और देखेंगे कि आउटपुट पे कितना पल्स बन रहा है, अगर इनपुट के टाइम पीरियड कितना टू पाई, तो इसका भी टू पाई देखेंगे और उसमें देखेंगे कितना पल्सेस बन रहा है। तो देखिए इसका टू पाई में कितना पल्स बन रहा है, एक पल्स, ओनली वन पल्स, यहां जीरो से टू पाई तक। मतलब यहां पे क्या देखेंगे, डेफिनेशन लिख लीजिए, नंबर ऑफ पल्सेस का लिख लीजिए, डेफिनेशन क्या होगा, नंबर ऑफ पल्स, देखिए यहां पे नंबर ऑफ पल्सेस का मतलब यहां पे क्या हुआ, कितना आउटपुट में पल्स बन रहा है for one cycle of input. क्या बोले हम, नंबर ऑफ, क्या लिखेंगे, लिख लीजिए आपको डेफिनेशन, नंबर ऑफ पल्सेस मतलब यहां पे क्या हुआ, number of pulses for one cycle of input. यहां लिखिएगा नंबर ऑफ पल्सेस मतलब number of cycle for the number of pulses for one cycle of input. यहां लिख लीजिए number of, number of pulses for one cycle, one cycle of, one cycle of input, one cycle of input. समझ में आ रहा है कि नहीं? अगर एक साइकिल ऑफ इनपुट पे, एक साइकिल ऑफ इनपुट मतलब एक साइकिल मतलब एक टाइम पीरियड टू पाई, तो टू पाई में देखिए टू पाई में कितना यहां पे आपको, कितना आपको पल्स बन रहा है। देखिए तो टू पाई एक साइकिल है, इनपुट का वन साइकिल देखना है, तो इनपुट का वन साइकिल क्या है, टू पाई है, तो इसका भी आउटपुट का टू पाई में देखिए टू पाई तक देखना है, तो टू पाई में देखिए कितना पल्स बन रहा है, एक ही तो पल्स बन रहा है, इसको तो ये जीरो हो गया, इसलिए इसको बोलेंगे क्या, वन पल्स कन्वर्टर। एक ही पल्स बन रहा है इसलिए इसको बोलेंगे क्या, वन पल्स कन्वर्टर। सभी लोग लिख लीजिए इसको, क्लियर हुआ कि नहीं? Love you very much sir, okay same to you Sumit. <laughs> समझ में आया कि नहीं? तो यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे एक ही पल्स बन रहा है, तो यहाँ पे क्या होगा, वन पल्स, क्या लिखे वन पल्स, इसको बोलते क्या वन पल्स कन्वर्टर, या इसको वन पल्स कन्वर्टर और क्या बोलेंगे वन पल्स rectifier, ठीक है, वन पल्स कन्वर्टर या इसको बोलेंगे वन पल्स rectifier. क्यों? क्योंकि इसके आउटपुट में एक ही पल्स बन रहा है for one cycle of input. ध्यान सुनिएगा, हम क्या बार बार रिपीट कर रहे हैं, एक ही पल्स बन रहा है for one cycle of input. तो एक साइकिल ऑफ इनपुट कितना है, टू पाई। तो टू पाई में यहाँ पे ऑब्जर्व कीजिए, टू पाई में एक साइकिल, एक, एक ही पल्स बन रहा है, इसलिए क्या बोलेंगे इसको वन पल्स कन्वर्टर, ठीक है। ऐसा कन्वर्टर का क्या बोलते हैं इसको, इसको बोलते हैं हम लोग single phase, single phase half wave, इसको बोलेंगे हम लोग single phase half wave rectifier. ऐसा जिसमें ओनली वन पल्स एग्जिस्ट करता है उसको बोलते हैं हम लोग single phase half wave rectifier. लिख लीजिए इसको, single phase half wave rectifier, जिसमें ओनली एक पल्स एग्जिस्ट करता है for the one cycle of input, उसको बोलेंगे हम लोग single phase half wave rectifier. समझ पा रहे कि नहीं? बिल्कुल करवा देंगे कविता। आज, आज देखिए टाइम मुझे थोड़ा जल्दी था इसलिए मैं आज नहीं करवा पाया उस चीज को, ठीक है। मैं कल, कल करवा लूंगा, डेफिनेटली कल, कल दूंगा उसको, ठीक है। आज थोड़ा सा आज इसको देख लीजिए आप लोग, नोट डाउन कर लीजिए। यहाँ पे मैं यहाँ पे क्या बताया इसको, यहाँ बताया आपको कि सिंगल फेज कन्वर्टर क्या होता है, बता दिया आपको। सिंगल फेज मतलब यहाँ पे सिंगल पल्स, यहाँ पे लिखा है सिंगल पल्स। सिंगल पल्स मतलब क्या हुआ, एक टाइम पीरियड इनपुट का, एक टाइम पीरियड इनपुट का देखेंगे आउटपुट में, तो आउटपुट में देखिए एक टाइम पीरियड कितना, जीरो से टू पाई, तो जीरो से टू पाई में कितना पल्स बन रहा है, तो वन, तो इसलिए लिखेंगे number of pulses for one cycle of input, तो क्या हो गया वन बन रहा है, इसलिए बोलेंगे वन पल्स कन्वर्टर। ऐसा, ऐसा हमको वेवफॉर्म कहाँ मिलता है, हमको सिम मिलता है हमको यहाँ पे single phase half wave rectifier में ऐसा पल्स मिलता है। लिख लीजिए यहाँ पे we get, we get, we get one pulse, one pulse in output, one pulse in output for, for only single phase half wave rectifier. Half wave rectifier में ओनली वन पल्स मिलता है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखिएगा सभी लोग, ठीक है, ये, ये आपको ध्यान रखना है। अब इसका टाइम पीरियड क्या है, इसका भी टाइम पीरियड क्या है, सेम है कि नहीं, इसका भी टाइम पीरियड क्या है, सेम है। जीरो से टू पाई के बाद देखिए रिपीट कर रहा है, तो टाइम पीरियड इसमें भी क्या होगा, टाइम पीरियड भी आपका सेम होगा। आउटपुट टाइम पीरियड की बात करेंगे, टी नॉट इक्वल टू क्या हो जाएगा, टू पाई हो जाएगा, और फ्रीक्वेंसी भी आपका एफ नॉट जो है एफ आई के बराबर हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे देखिए टाइम पीरियड अगर सेम है तो फ्रीक्वेंसी भी आपका क्या होगा, सेम होगा, क्योंकि टी इक्वल टू क्या होता है, वन बाई एफ होता है। समझ पा रहे कि नहीं, समझ पा रहे कि नहीं बताइए आप लोग, ये समझ में आया कि नहीं? सभी लोग कमेंट कीजिए एक बार, बताइए आप लोग, शर्माना नहीं है यहाँ पे, बातें करनी है आपस में, ठीक है, किसी को शर्माना, सेशन को सभी लोग शेयर करते रहिए। यहां समझ में आया कि नहीं वन पल्स कन्वर्टर क्या है, बताइए आप लोग, सभी लोग कमेंट कीजिए वन पल्स कन्वर्टर क्या समझ में आया कि नहीं, सबका कमेंट चाहिए मुझे। Yes sir Ashish, yes sir, समझ आ गया। बाकी लोग देखिए यहाँ पे पेशेंस रखिए ना, चीजों को देखिए, यहाँ पे मैं बताने के लिए इतना एनर्जी लगा दे रहा हूं आप लोग को, आप लोग कुछ सपोर्ट तो दिखाइए, समझ में आ रहा है कि नहीं बताइए आप लोग।
तो इसका भी आउटपुट, अगर आप आउटपुट की बात करेंगे, अब अगर आपसे पूछा जाए कि आउटपुट का टाइम पीरियड क्या है, तो देखिए जीरो से टू पाई, टू पाई के बाद सेम रिपीट कर रहा ना यहाँ पे, तो क्या होगा इसका आउटपुट का टू पाई, आउटपुट का भी क्या होगा टू पाई हो जाएगा, और फ्रीक्वेंसी क्या होगा, फ्रीक्वेंसी आपका सेम रहेगा, F naught equal to F I के बराबर, ठीक है, ये ध्यान रखिए। सेकेंड देखिए, सेकेंड क्लासिफिकेशन क्या है आपका, टू पल्स कन्वर्टर। क्या बोले हम, टू पल्स कन्वर्टर, ध्यान सुनिएगा, टू पल्स कन्वर्टर या rectifier, ठीक है। अब इसमें क्या होता है, इसमें भी अगेन क्या होगा, rectifier लगाएँ, rectifier लगाएँ, ठीक है, और यहाँ पे आपको इस एसी इनपुट देना होगा। ये देखिए आपका क्या है, एसी इनपुट, ठीक है, और जो आउटपुट मिलेगा वो इस फॉर्म में मिलेगा, ऐसे आउटपुट जो मिलेगा हमको we note, we note ये मिला, ये आपका we I है। अगेन we आई क्या है यहाँ पे, V M sine omega T है, वी एम वही सेम मान है, V M sine omega T, और आउटपुट क्या है, we note. और ये जो इसका आउटपुट मिलेगा वो ऐसा कुछ फॉर्म मिलेगा ऐसे, ठीक है, जीरो पाई टू पाई, ठीक है, उसके ऐसे तो रिपीट करेगा आपका यहाँ पे ऐसे। अब यहां देखिए हम क्या बोले थे, इसके एक साइकिल, इसका आउटपुट का अगेन यहां पे देखिए इनपुट का टाइम पीरियड क्या होगा टू पाई, देखिए यहां पे जीरो से लेकर टू पाई है कि नहीं, तो टू पाई टाइम पीरियड पे यहां काउंट कीजिए कितना नंबर ऑफ पल्स बन रहा है, तो टू पाई में देखिए इनपुट का एक साइकिल, क्या बोले थे हम, इनपुट का एक साइकिल को देखना है, तो इनपुट एक साइकिल कितना टू पाई, तो यहां भी टू पाई तो देखिए और बोलिए कितना नंबर ऑफ पल्स बन रहा है, दो बन रहा है कि नहीं, देखिए एक यहां एक, एक हो गया ये एक और एक हो गया दो, तो यहां पे क्या हो गया, यहां पे जीरो से टू पाई में दो पल्स बन रहा है, इसको क्या बोलेंगे, इसको दो two pulse converter, it is a two pulse converter, two pulse converter, two pulse converter, समझ आया कि नहीं, टू पल्स कन्वर्टर है ये। क्यों? क्योंकि इनपुट का एक साइकिल, इनपुट का एक साइकिल कितना है, टू पाई है, तो इनपुट का एक साइकिल टू पाई में कितना आपका पल्सेस बन रहा है, देखिए दो पल्स, एक यहां एक यहां, ऊपर वाले केस में था, ऊपर वाले केस में क्या था आपका एक ही बन रहा था, बन रहा था कि नहीं, देखिए यहां पे ये टू पाई में, टू पाई में एक ही पल्स बना, इसको बोलेंगे वन पल्स कन्वर्टर, और जब यहाँ पे दो बनेगा उसको क्या बोलेंगे हम लोग, टू पल्स कन्वर्टर, इसको बोलेंगे टू पल्स कन्वर्टर, ठीक है, ध्यान आया कि नहीं, ये बोलेंगे टू पल्स कन्वर्टर, ठीक है। अब इसकी अगर टाइम पीरियड की बात करें, यहाँ फ्रीक्वेंसी जो है एफ आई है, ठीक है, अब इसके टाइम पीरियड की बात करें आउटपुट का, आउटपुट टाइम पीरियड क्या होगा, देखिए जीरो से पाई, पाई के बाद देखिए रिपीट कर रहा है, सेम रिपीट कर रहा ना, तो इसका टाइम पीरियड क्या होगा, ध्यान सुनिएगा, time period equal to pi आ गया, पाई आ गया, तो फ्रीक्वेंसी क्या होगा, देखिए यहाँ पे देखिए इसका हाफ हुआ ना, इसका हाफ हुआ कि नहीं बताइए, यहाँ पे टू पाई था, यहाँ पे आपका पाई है, तो क्या किए, नथिंग बट जितना यहाँ पे पल्स रहेगा, जितना नंबर ऑफ पल्स रहेगा उसको डिवाइड कर देंगे, बस डिवाइड कर देंगे टू से, तो यहाँ पे आएगा two pi by two, pi आ गया, आया ना, तो इसका टाइम पीरियड क्या हो जाएगा, पाई हो गया, रिड्यूस कर गया, डिवाइड बाय टू कर दिया, यहाँ पे डिवाइड बाय टू कर दिया तो रिड्यूस कर दिया। और ये कैसे आया टू, जितना नंबर ऑफ पल्स रहेगा उसको डिवाइड कर देंगे इनपुट के टाइम पीरियड से, तो इनपुट टाइम पीरियड क्या है, टू पाई है, टू पाई को टू से डिवाइड कर देंगे तो क्या मिल गया हमको, पाई मिल गया, ठीक है। और फ्रीक्वेंसी क्या होगा, फ्रीक्वेंसी जो होगा आउटपुट फ्रीक्वेंसी वो टू टाइम्स हो जाएगा। फ्रीक्वेंसी क्या करेंगे हम, फ्रीक्वेंसी क्या करेंगे हम यहाँ पे मल्टीप्लाई बाय टू कर देंगे, टाइम पीरियड को डिवाइड बाय टू करेंगे और फ्रीक्वेंसी को मल्टीप्लाई टू, मल्टीप्लाई बाय टू कर देंगे, तो यहाँ पे क्या होगा, आउटपुट फ्रीक्वेंसी इक्वल टू क्या हो जाएगा, two times of F I, frequency, input frequency के दो टाइम्स हो जाएगा, लेकिन आउटपुट यहाँ पे जो आउटपुट टाइम पीरियड जो होगा वो हाफ हो जाएगा, ठीक है, समझ में आया कि नहीं।
यस, वेरी गुड। समझ पा रहे हैं कि नहीं आप लोग, समझ पाए कि नहीं चीजों को बताइए आप लोग, समझ पाए कि नहीं चीजों को, समझना बहुत जरूरी है यहाँ पे। तो ये था हमारा टू पल्स कन्वर्टर। यहाँ पे इसका टाइम पीरियड अगर रिड्यूस कर गया, टाइम पीरियड क्या हुआ, घट गया, जीरो से पाई के बाद रिपीट कर रहा है, देखिए पाई के बाद सेम रिपीट कर रहा है, पाई से टू पाई, टू पाई से लेकर थ्री पाई सेम रिपीट कर रहा है। इनपुट क्या है, जीरो से टू पाई तक, लेकिन यहाँ पे इसका क्या है, पाई, तो पाई हो गया। क्या, क्या किए, जितना नंबर ऑफ पल्स है टाइम पीरियड के लिए डिवाइड कर देंगे, टाइम पीरियड के लिए डिवाइड कर देंगे और फ्रीक्वेंसी के लिए आपको मल्टीप्लाई कर देना है टू से। तो ये था हमारा, समझ आया कि नहीं? चलिए वेरी गुड। अब हम देखते हैं थर्ड, थर्ड क्लासिफिकेशन है three pulse converter, three pulse converter. और ऐसा कब, कब मिलता है यहाँ पे, लिखिए यहाँ पे एक मिनट, अरे यार ये हैंग क्यों कर रहा। अब ऐसा सुनिए, यहाँ पे ऐसा वेवफॉर्म कब मिलता है, यहाँ लिख लीजिएगा, ऐसा वेवफॉर्म मिलता है हमको single phase full wave rectifier में। ऐसा मिलता कहाँ, single phase full wave rectifier में मिलता है। ऊपर वाले केस में क्या था, single phase half wave rectifier, इसमें मिलेगा single phase full wave rectifier case में ऐसा मिलता है हमको। यार लिख लीजिए आप लोग, single phase full wave rectifier case में हमको ऐसा मिलेगा, ठीक है। Single phase full wave rectifier case में हमको ऐसा मिलेगा। Yes Sunny, okay, thank you Sunny. सबको देखिए पढ़ना जरूरी है, आप सेशन को बढ़ाइए, लोगों को जोड़िए, ठीक है। आप लोग थोड़ा सा रिस्पॉन्सिबिलिटी लीजिए, मैं अपने पूरा जी जान लगा दे रहा हूँ यहाँ पे, तो थोड़ा आप लोग भी कुछ कुछ लीजिए यहाँ पे कुछ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए क्या है, यहाँ पे थ्री पल्स कन्वर्टर, ये आपका क्या है, three pulse converter. Three pulse converter में क्या होता है, आपकी सेम आपको वही लेंगे हम, rectifier यहाँ पे लगा दिए, एक rectifier लगा दिए, ध्यान सुनेगा। यहाँ पे भी आपका जो सप्लाई होगा, जो भी सप्लाई है यहाँ पे एक टाइम पीरियड टू पाई, इनपुट ले लिए टू पाई, जीरो से लेकर टू पाई, ठीक है। और ये आपका क्या मिलेगा, इसका आउटपुट जो मिलेगा वो इसमें तीन पल्सेस बनेंगे, तीन पल्सेस ऐसे, एक दो तीन। तो इसका टाइम पीरियड कितना, टू पाई लिए तो टू पाई, यहाँ पे टू पाई तक में तीन पल्सेस बनेंगे ऐसे ऐसे, ठीक है। तो ये आपका आउटपुट का है we not, यहाँ पे तीन पल्सेस जीरो से, तो इनपुट के एक टाइम पीरियड पे जीरो टू पाई, तो टू पाई टाइम पीरियड तक में तीन पल्स बना, एक यहाँ पे एक दो और ये तीन, तो ये तीन पल्स बनेगा, उसको बोलेंगे थ्री पल्स कन्वर्टर, ठीक है। इसका टाइम पीरियड लिख लीजिए, इसका टाइम पीरियड अगर टू पाई है, क्वेश्चन आते हैं एग्जाम में बेटा, याद रखिएगा, ऐसे मत, ऐसे नहीं लिखवा रहे हम, एग्जाम में आते हैं डायरेक्ट पूछेगा आपसे, क्या पूछेगा, अगर इनपुट का टाइम पीरियड टू पाई है और वो थ्री, थ्री पल्स कन्वर्टर है तो उसका आउटपुट का टाइम पीरियड क्या होगा, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो पता होना चाहिए, इसलिए मैं लिखवा रहा हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे क्या होगा, इसको क्या करेंगे, डिवाइड बाय थ्री कर देंगे, तो आउटपुट टाइम पीरियड क्या हो जाएगा, टू पाई बाय थ्री। थ्री से क्यों डिवाइड किए, जस्ट because three pulse converter था। तो यहाँ पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, याद रखिएगा। तो यहाँ पे क्या किए हम, टाइम पीरियड को थ्री से डिवाइड कर दिए, जस्ट because three से डिवाइड क्यों किए, क्योंकि यहाँ पे थ्री पल्स कन्वर्टर था और इनपुट का टाइम पीरियड क्या है, टू पाई, तो टू पाई बाय थ्री हो गया क्या आउटपुट का, मतलब आउटपुट का टाइम पीरियड। समझ आया कि नहीं? तो ये आपको ध्यान रखना है। अगर हम इनपुट फ्रीक्वेंसी की बात करें तो अगर वो जो भी होगा इसको हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई बाय थ्री कर देंगे for finding the output frequency, तो three times of F I.
ये हो गया 3 times of F I for the output frequency. समझ आया कि नहीं? ये चीज आपको ध्यान में रखना है, ठीक है, ध्यान रखिएगा आप लोग। पावर ग्रिड के लिए कोई क्लास है सर? बेटा ये सब तो क्लास चल रहा है ना, यही सब तो पावर ग्रिड में भी क्वेश्चन पूछा जाएगा, थोड़ा अलग क्वेश्चन आएगा आपको। मशीन्स क्लास चलती है रात को 9 बजे इलेक्ट्रिकल मशीन्स का, तो अब इलेक्ट्रिकल 9:30 बजे चलती है, तो इलेक्ट्रिकल मशीन से क्लास अटेंड करें आप लोग, ठीक है। आ, लोकेश सर पढ़ाते हैं, तो आप लोग सब यही सब तो लोग मतलब कोर सब्जेक्ट पूछेगा ना आपसे, जो आपको पढ़ाया गया इसी में इंजीनियरिंग में जो पढ़ाया गया वही सब तो पूछेगा आपसे। Power electronics, power electrical machines पूछेगा आपसे, फिर आपका पावर सिस्टम मिले, पूछेगा आपसे, तो पावर सिस्टम सबका लेक्चर आपको मिलेंगे यहाँ पे। कुछ सर्च कीजिए यहाँ पे यूट्यूब सब हमारे, हमारे चैनल में सब चीज़ आपको अवेलेबल है, आप ढूंढिए अगर आपको पढ़ना है। मनुराज, आप आपको प्लेलिस्ट आप चेक कर लीजिए, अगर आप फर्स्ट क्लास अटेंड कर रहे हैं, फर्स्ट क्लास अगर अटेंड कर रहे हैं तो आपको, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा सारे चैप्टर्स, ठीक है, सारे जो टॉपिक अभी तक कवर किया गया सब मिल जाएगा मनुराज, ठीक है। आप एक बार बस चेक कर लीजिए हमारे प्लेलिस्ट में, या मैं ग्रुप में हमेशा शेयर करता हूँ प्ले, प्लेलिस्ट को, आप प्लेलिस्ट देखिए, कल ही मैं शेयर किया था आपका Genique je study group जो है, आप उसको ज्वाइन कर लीजिए आप लोग, ठीक है। Genique je study group को आप लोग ज्वाइन कर लीजिए, सभी लोग से रिक्वेस्ट है, Genique je study जो टेलीग्राम ग्रुप है उसको ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। यहाँ पे सेशन शेयर भी हो रहा होगा, देखिए यहाँ पे लिखा है आपको Genique je study join the Telegram लिखा है कि नहीं, उसका लिंक को खोलिए आप लोग, जो ज्वाइन नहीं किए ज्वाइन कर लीजिए। एसी चला लीजिए सर, गर्मी ज्यादा हो रही है आपको। <laughs> मुझे थोड़ा सा तबीयत ठीक नहीं है इसलिए नहीं चला रहा हूं। <laughs> चलिए, तो यहां पे क्या होगा, इंटू थ्री हो जाएगा, F naught equal three F I, ठीक है, three into F I Q, just because Q, क्योंकि यहाँ पे फ्रीक्वेंसी जो है आपका थ्री टाइम्स हो जाएगा और टाइम पीरियड क्या है टू बाई थ्री। यहाँ पे क्या करेंगे, सिंपली जितना पल्स कन्वर्टर है थ्री पल्स कन्वर्टर उसको डिवाइड कर दे, टू पाई बाई थ्री हो जाएगा और फ्रीक्वेंसी आ जाएगा थ्री टाइम्स तो थ्री एफ आई, ठीक है, ये ध्यान रखना आप लोगों को। अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट, नेक्स्ट देखते हैं हम लोग फोर, फोर देखते हैं six pulse converter. Six pulse converter में भी आपका सेम है, सिक्स पल्स कन्वर्टर में भी आपका बिल्कुल सेम होगा, सिक्स पल्सेस बनेंगे यहाँ पे। यहाँ पे क्या है आपका एक rectifier है, rectifier लगा दी यहाँ पे। उसका अगर आउटपुट की बात करें, आउटपुट में आपको सिक्स पल्सेस बनेंगे ऐसे, एक दो तीन चार पांच छह, इस तरह बनेंगे आपको, एक दो तीन चार पांच छह, एक दो तीन चार पांच छह। ये आपका जीरो से टू पाई, जीरो से टू पाई तक में सिक्स पल्सेस बनेंगे। और इनपुट अगर इसका सेम इनपुट सेम है, टू पाई, टू पाई इनपुट ले रहे तो, तो टू पाई में सिक्स पल्सेस बनेंगे, ठीक है। तो यही आपका सिक्स पल्स कन्वर्टर है। और ये आपका क्या है, टी इनपुट क्या होगा टू पाई, फ्रीक्वेंसी अगर एफ आई ले ले, इसका आउटपुट फ्रीक्वेंसी आउटपुट ये हो जाएगा two pi by six, two pi by six हो जाएगा इसका, इसका टाइम पीरियड। और इसका फ्रीक्वेंसी की बात करें, फ्रीक्वेंसी क्या हो जाएगा आपका same six times of F I, इसका इनपुट फ्रीक्वेंसी का सिक्स टाइम्स हो जाएगा, into six divide by six. ये ध्यान रखिए चीजों को अच्छे से।
समझ आ रहा है कि नहीं? ये आपको बिल्कुल अच्छे से ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए, तो ये आपको प्रॉपर ध्यान रखना सिक्स पल्स कन्वर्टर, ठीक है। तो ऐसे आपको एग्जिस्ट यहाँ पे आपको ध्यान रखना प्रॉपर फॉर्म में, ठीक है। तो अब हम लोग देखते हैं, हम लोग वहाँ मुझे अब सेशन में जाना पड़ेगा, तो हम लोग अब 449 हो गया, तो आज का मैं सेशन को एंड करूं क्या यहाँ पे? ये क्लासिफिकेशन था आपका, आपका सेशन फिर हम लोग आज एंड करते हैं यहीं पे, आप सेशन को एंड करते हैं जस्ट because क्योंकि 5 बजे हम लोग हमारा सेशन है, आ, जो पैनल डिस्कशन है सी एस ई बी वाला। सो आ-, आज सेशन को हम लोग यहीं पे एंड करते हैं, ठीक है। तो कल मिलते हैं हम लोग, कल हम लोग पढ़ेंगे single phase rectifier half wave, मतलब single phase half wave rectifier with R load पढ़ेंगे, प्रॉपर देखेंगे, एनालिसिस करेंगे हम लोग वेव फॉर्म्स कैसे बनते हैं, उसके आउटपुट वोल्टेज जो निकालेंगे, आउटपुट एवरेज वैल्यू उसका निकालेंगे, एवरेज वैल्यू का एवरेज वैल्यू निकालेंगे, आउटपुट वोल्टेज का आरएमएस वैल्यू निकालेंगे, फिर करंट भी फाइंड करेंगे, तो एवरी चीज आपको प्रॉपरली फाइंड करेंगे, ठीक है। तो सभी लोग प्रॉपरली कल से अटेंड करें। आज थोड़ा सा मुझे जल-, जल्दी जाना था तो आज ही हम लोग ख-, खत्म कर देते चीज़ों को, ठीक है। मुझे जल्दी जाना है जस्ट because क्योंकि आज पैनल डिस्कशन है, तो आप लोग उसको भी ज्वाइन कीजिए, अटेंड कीजिए सभी लोग, ठीक है। तो चलिए मैं थोड़ा सा हरी में हूँ, तो आप क्लासिफिकेशन यही था आपका। कल एक और क्लासिफिकेशन है based on the device used, तो जिसमें बोलते हैं half, half control rectifier, semi control rectifier और फुल वेव जो बोलते हैं ना फुल्ली कंट्रोल rectifier. तो ये half control, semi control and full control जो क्लासिफिकेशन है वो कल देखेंगे हम लोग, ठीक है। कल के क्लासेस में देखेंगे उस चीज को, ठीक है। फिर थैंक यू एवरीवन, मिलते हैं आप लोग से।